Hello friends, welcome back to my channel beauty tips with Jiya. I hope you all are going good. तो आज जो मैं अपने वीडियो में लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम के लिए टिप है, जैसे कि बहुत सा, सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि उनकी स्किन ड्राई हो जाती है। थ्री टाइप्स ऑफ स्किन हमें पता ही है फ्रेंड्स, ऑयली होती है, नॉर्मल होती है और ड्राई होती है। फ्रेंड्स, जितनी प्रॉब्लम्स ऑयली स्किन से नहीं होती हैं उससे ज़्यादा कहीं प्रॉब्लम ड्राई स्किन वालों को होती है, क्योंकि जो उनकी स्किन है वो बहुत ही जल्दी उन पर फाइन लाइंस आ जाती है, रिंकल आ जाते हैं और वो समय से पहले ही बुढ़े लगने लगते हैं लोग। तो ड्राई स्किन वालों को प्रॉब्लम ज़्यादा होती है क्योंकि उसमें dryness की वजह से इचिंग होने लगती है पूरे बॉडी पर, फेस पर और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ कि dryness को आप किस तरीके से छू मंतर करके भगा सकते हैं इजीली home remedies के यूज़ से ही। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, थम्स अप का बटन दबाइएगा और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बे, बेल बटन दबाइएगा ताकि जो नए नोटिफिकेशंस हैं आप तक पहुंच सकें मेरे नए videos के। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेट्स स्टार्ट. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि स्किन के ड्राई होने के क्या रीज़न्स होते हैं। बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण होता है फ्रेंड्स, जो हमारी स्किन ड्राई हो जाती है कि हम बहुत ज़्यादा साबुन का यूज़ कर लेते हैं या बहुत ज़्यादा हम फेस वॉश लगाते हैं या बार बार में हम फेस को धोते रहते हैं, तो हमारा जो नॉर्मल जो नेचुरली जो स्किन पर ऑयल होता है वो ऊपर वाली ले, लेयर से, जो हमारी ऊपर वाली लेयर होती है स्किन की, फेस की या बॉडी की, पूरी ड्राई हो जाती है और जो अंदर की लेयर होती है वो भी सूख सूखने लगती है। उसमें जो पानी होता है वो भी नेचुरली ख़त्म होने लगता है, जिससे क्या होता है कि हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। और फ्रेंड्स, दूसरा होता है जेनेटिक हेरिडेटिक प्रॉब्लम। कई लोगों को ये होता है कि उनके घर में पेरेंट्स की या जो उनके घर में ग्रैंड पेरेंट्स हैं उन लोगों की अगर स्किन ड्राई होती है तो वो उस वजह से भी स्किन ड्राई होती है कई प्रॉब्लम कई लोगों की। या फिर हम बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहाते हैं या गर्म पानी का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो जो नेचुरली हमारे स्किन का ऑयल है वो ख़त्म हो जाता है। और अगर हम फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा ही कॉस्मेटिक का यूज़ करते हैं तो उससे भी हमारा जो ऑयल है फेस का या बॉडी का ख़त्म हो जाता है, जिससे स्किन ड्राई रहने लग जाती है। और भी बहुत सारे रीजंस होते हैं। वेदर का प्रभाव होता है, जैसे कि बहुत ज़्यादा सर्दी है तो उसकी हवाओं से हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा गर्मी में भी हमारी स्किन ड्राई ही रहती है, नेचुरली ऑयल ख़त्म हो जाता है। एजिंग का बहुत प्रभाव पड़ता है, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है हमारे जो ऑयल ग्लैंड्स हैं उनका प्रभाव कम हो जाता है हमारे बॉडी में, फेस पर जल्दी हमारे dryness आने लगती है। तो बहुत सारे रीजंस होते हैं फ्रेंड्स स्किन के ड्राई रहने के, कोई एक रीज़न नहीं होता। तो कई लोगों का तो ये होता है कि जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक उनकी स्किन अगर ऑयली भी है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो स्किन ड्राई होने लग जाती है। नॉर्मल स्किन वालों की भी एकदम से ड्राई होने लग जाती है वेदर के प्रभाव से। तो कुछ भी रीजंस हो सकते हैं फ्रेंड्स स्किन ड्राई होने के। आप अपनी स्किन की dryness कैसे हटा सकते हैं इजीली, अपने फेस को ग्लोइंग ब्राइटन लुक कैसे दे सकते हैं इजीली, तो वो मैं आपसे शेयर करती हूँ अपनी कुछ home remedies के। तो शो करती हूँ आपको पहले रेमेडी। तो फ्रेंड्स dry skin के लिए जो मैं रेमेडी बता रही हूँ, फर्स्ट मैंने ली है ये मिल्क क्रीम जिसे मलाई कहते हैं। ये मैंने एक से डेढ़ चम्मच ली है इसमें। इस तरीके से इजीली हमारे घर में अवेलेबल होती है मलाई। और इसमें मैं मिला लूँगी ये फ्रेंड्स देखिए ये कोकोनट वर्जिन ऑयल है, इसको मैं इतना मिला लूँगी, आधा चम्मच इसमें मैं डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। फ्रेंड्स आप वर्जिन ऑयल ही लीजिएगा, वर्जिन ऑयल मैंने आपको पूरा वीडियो दिया है, आप जा कर के देख सकते हैं, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। तो इस तरीके से मैंने इन दोनों को मिक्स कर लिया अच्छे से और इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पर और अपनी पूरी बॉडी पर भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं नहाने से पहले। तो जो आपकी जो dryness है ना स्किन की, वो एकदम से ख़त्म हो जाएगी। इस तरीके से आप इसका पूरा एक face mask बनाएंगे, बहुत इजी है बनाने में। और जो आपकी dryness है ना बॉडी की और फेस की, पूरी छूमंतर हो जाएगी, आपकी पूरी स्किन नरिश हो जाएगी और एक अच्छा मॉइस्चर आपको मिलेगा। जो आपकी बाज़ार की जो महंगी क्रीमें होती है ना, उनसे भी फ्रेंड्स आपको नहीं मिल पाएगा। जो इस इस तरीके से आप मास्क बनाकर अप्लाई करेंगे, आपको हफ्ते में एक या दो बार ही इसे अप्लाई करना है और ये dry skin के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। पूरी जो dryness होगी आपकी स्किन की वो ख़त्म कर देगा। तो मैं आपको इसे बताऊंगी किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे। जो सेकंड रेमेडी है फ्रेंड्स वो मैं बता रही हूँ, ये मैं ले रही हूँ एलो वेरा जेल। जो भी आपके पास अवेलेबल हो घर में एलो वेरा जेल ले सकते हैं। ये आधा चम्मच मैंने एलो वेरा जेल लिया है और इसमें मैं आधा ही चम्मच मिला रही हूँ ये आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल भी फ्रेंड्स आपकी स्किन की जो भी dryness है उसको दूर करने का बहुत ही आसान तरीका है। आप घर में आलमंड ऑयल रखिए और उससे आप अपनी स्किन को नरिश कर सकते हैं और मॉइस्चर रख सकते हैं। तो इस तरीके से ये दोनों जो face mask हैं बहुत ही इजीली प्रिपेयर हो जाए हो जाते हैं घर में और इजीली जो आपके पास घर में चीज़ें अवेलेबल है उससे बना सकते हैं और इसे अप्लाई कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं बताती हूँ कि किस तरीके से इसे आप अप्लाई करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स अपने अपनी दोनों रेमेडीज़ बिल्कुल तैयार हैं और इनको इजीली आप पूरी बॉडी पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ये आपने बना लिया और इसको आप बना करके एक से दो दिन तक फ्रीज़ में भी रख सकते हैं, कुछ ख़राब नहीं होगा इसमें। आप एक से दो दिन तक यूज़ कर सकते हैं, दो दिन तक आराम से आप इसे बनाकर रख सकते हैं। इसको किसी प्लेट से ढक लीजिएगा, नहीं तो वो उस पर थोड़ी पपड़ी आ जाती है, सूखी सूखी होने लग जाएगी वो, क्योंकि इसमें मिल्क क्रीम है, मलाई है और इसमें कोकोनट वर्जिन ऑयल है, दोनों सर्दी में थोड़ा जम जाते हैं। तो आप फ्रिज में भी रखते हैं तो उसको थोड़ा सा कवर करके रख दीजिए, आपकी दो से तीन दिन तक आराम से चल जाएगी। आप नहाते हैं तो पूरी बॉडी पर इसे अप्लाई करिए और आप जब ये अप्लाई करेंगे तो उसके बाद आप साबुन का यूज़ नहीं करिएगा, आप पूरी बॉडी पर इसे अप्लाई कर सकते हैं, जिससे जो आपकी dullness, dryness की जो प्रॉब्लम है एकदम से ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड्स, क्या होता था कि जैसे पहले हम आज भी करते ही हैं, जैसे बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी कोकोनट ऑयल या फिर किसी भी ऑयल से, आलमंड ऑयल से, जिस भी ऑयल से हम मालिश करते हैं, बच्चों को अच्छे से मालिश करके और उसके एक घंटे बाद उनको नहलाते हैं, क्योंकि उनकी स्किन जो है dryness से बच जाती है और उनकी ये भी एक रीज़न होता है बच्चों को मालिश देने का। तो फ्रेंड्स, जो हमारे dryness dullness के लिए आप कितनी ही क्रीमें यूज़ कर लीजिए, कितने ही मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लीजिए, लेकिन जो अपने बॉडी पर ऑयल का काम होता है ना, वो कोई भी क्रीम या कोई भी मॉइस्चराइज़र आपका नहीं कर पाएगा। तो आप ऑयल अप्लाई ज़रूर करिए अपनी बॉडी पर, अपने फेस पर, तो इससे के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपका जो स्किन की dryness है, dullness है, एकदम से ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने फ़र्स्ट आपको रेमेडी बताई थी, ये मलाई और वर्जिन कोकोनट ऑयल बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप पूरी बॉडी पर भी आप खाली वर्जिन ऑयल का मैंने पूरा वीडियो दिया है, अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपकी जो dullness है, dryness बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इसे पूरे फेस को वॉश करने के बाद अप्लाई कर लेंगे। इस तरीके से ये मास्क आप अप्लाई करेंगे। हफ्ते में आप दो बार करिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। आपकी जो dryness है, dullness है, बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी आपकी स्किन से। और dryness और dullness की वजह से हमारी जो फेस पर है aging effect बहुत जल्दी दिखाई देने लगता है और सारी ब्यूटी हमारी ख़त्म हो जाती है dryness के कारण। तो उस प्रॉब्लम का ये एक बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है, बहुत ही इजी सॉल्यूशन है। आप एनी टाइप ऑफ स्किन वाले कर सकते हैं इसे, ऑयली स्किन वाले भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा अगर नींबू मिलाकर वो लगाएंगे तो उनके लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव होगी, क्योंकि इसमें स्किन को फेयर करने का भी बहुत ही अच्छा वो है इसके अंदर, क्योंकि इसमें स्किन जो है आपकी लाइटनिंग होगी और मलाई जो होती है वो स्किन लाइटनिंग का भी काम करती है। और कोकोनट ऑयल है जो हमारे जो दाग धब्बे होते हैं उन सबको मिटाने का काम बहुत ही आसानी से करता है। तो ऑयली स्किन वाले भी इसे थोड़ा सा नींबू की बूंदें मिला करके यूज़ कर सकते हैं इस face mask को। नॉर्मल और dry skin वाले तो डायरेक्टली जैसे मैंने बताया है कोकोनट वर्जिन ऑयल और मलाई मिला करके यूज़ कर सकते हैं। अगर ऑयली स्किन वाले अगर इसे लगाना चाहते हैं तो वो इसमें थोड़ा सा नींबू मिला लेंगे तो उनके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा ये face mask.
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इसे अप्लाई करेंगे 15 से 20 मिनट तक और उसके बाद इसे आप वॉश कर लेंगे। जो आपकी स्किन की जो dryness है, dullness है, वो बिल्कुल गायब हो जाएगी कुछ ही दिनों में। तो इस तरीके से आप अपने हाथों पे भी इसे अप्लाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी बॉडी पर आप इसे लगा सकते। और इसी तरीके से फ्रेंड्स ये वाला है जो face mask, आप इसे भी इस तरीके से अप्लाई करेंगे। एलो वेरा जेल और आलमंड ऑयल बहुत ही अच्छा उपाय है ड्राई और dull skin को दूर करने का। तो इस तरीके से आप इसे लेंगे और पूरे फेस पर इस तरीके से अप्लाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अप्लाई कर लेंगे। ये भी आपको हफ्ते में दो बार लगाना है और 20-25 मिनट के बाद आप इसे धो लेंगे नॉर्मल वाटर से। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे भी आप इस तरीके से अप्लाई करेंगे और देखिए आपको इंस्टेंट आपके जो स्किन है उस पर ब्राइटन लुक दिखाई देगा। तो दोनों में से आप कोई भी रेमेडी यूज़ कर सकते हैं dry skin के लिए, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जो आपके यहाँ पर हाथों पर सर्दियों में dryness आ जाती है, बहुत ज़्यादा हाथ फटे कटे फटे हो जाते हैं, तो एलो वेरा जेल है, बहुत ही अच्छा उपाय है आपकी dryness को दूर करने का। आप सीटाफिल मॉइस्चराइज़र का भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे अगर आप नहा कर आते हैं, थोड़ा हल्का अगर आपकी स्किन गीली है फेस की तो बॉडी की, तो आप उस पर सीटाफिल मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके छोड़ सकते हैं, तो वो भी आपकी dry skin को बिल्कुल नॉर्मल करेगा, आपकी जो dryness की प्रॉब्लम है उसको दूर करेगा। तो इस तरीके से आप छोटी छोटी रेमेडीज़ का यूज़ करके अपनी स्किन पे जो dryness की प्रॉब्लम है उसको दूर कर सकते हैं और बना सकते हैं अपनी स्किन को बहुत ही ब्यूटीफुल और ब्राइटन। तो फ्रेंड्स अभी मैं दिखाती हूँ आपको धो करके ये क्या इफ़ेक्ट रहा इसका, आपको हैंड टू हैंड दिखाई देगा। आप आइज़ के नीचे भी इसे लगा सकते हैं इस तरीके से और छोड़ सकते हैं। तो अभी मैं आपको मिलती हूँ बीस मिनट के बाद। तो बीस मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ इसे पूरा वाइप करके। ये देखिए इंस्टेंट आपको अपनी स्किन पर ब्राइटन लुक दिखाई देगा। और फ्रेंड्स आप इस तरीके की home remedies यूज़ करने के साथ साथ अपना खान पान का भी ध्यान रखिए, जैसे कि आप पानी ज़्यादा पिए, नारियल पानी पिए और ज़्यादा साबुन का इस्तेमाल ना करें और ज़्यादा चाय कॉफ़ी का यूज़ ना करें, खीरा खाएं, टमाटर खाएं, हेल्दी डाइट को अपनी डाइट में शामिल करें। तो इस तरीके से आप अपनी स्किन को बहुत ही ब्यूटीफुल बना पाएंगे और ग्लोइंग रख पाएंगे और आपकी स्किन की जो dryness है वो एकदम ख़त्म हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरा जो मेरा फेस पैक है, मैंने आपको रिमूव कर के दिखाया है। हाथों पे भी मैंने लगाया था एलोवेरा वाला face mask. तो ये देखिए आप रिजल्ट देख पाएंगे, खुद ही देख पाएंगे आप कितना आपको एकदम स्मूथ स्किन दिखाई देगी। आपकी जो dullness थी वो एकदम से ख़त्म होती दिखाई देगी और ब्राइटन लुक देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन चीज़ों को लगाने के साथ साथ home remedies को यूज़ करने के साथ अपनी खान पीन का ध्यान रखिए और हेल्दी खाइए और हैप्पी रहिए और खूब सारा पानी पीजिए और ज़्यादा साबुन का यूज़ ना करें। तो इन चीज़ों का ध्यान रख के आप अपनी स्किन को बना सकते हैं घर पर ही ब्यूटीफुल। तो I hope मेरा ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा और मिलते हैं नए डीआईवाई के साथ नए beauty tips तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।